पिराची में हादसे का शिकार होने वाले पियाए के बतकिस्मत तयारे की हादसे से चंद लम्हें पहले की सेटलाइट वीडियो जिसमें देखा जा सकता है कि पाइलट ने पहले जब रनवे पर तयारे को उतारने की कोशिश की पाइलट ने दुबारा टेक आउफ किया तो 20 स तयारे की लोकेशन रनवे के उपर है सेटलाइट वीडियो में देखा जा सकता है कि दूसरी बार इंजन की खराबी के बाइस पाइलट ने जहास को शॉर्ट कट से रनवे पर ले जाने की कोशिश की और दुबारा लेंडिंग के दौरान तयारा मन्जर से खाइब हो गया की तो 20 सेकंड तक वो रनवे पर रहा उसके बाद जो है वो पौरी तोर पे जो है उसे उड़ान दुबारा बरी और जो रनवे से होता हुआ जो है बाई जाने मुड़ा है और तकरीबन त्यारा दो से धाई मिनट तक ये मजीद उरान उड़ता रहा है जबके ये शाफैसल अलफला के अलाके से होता हुआ जैसे इसने दोबारा लहनी की कुछिए तो माडल कालोरी के करीब ये गिरकर तबाव होगिया है पाईलेट के वाले तो सेटलाइट फोटेज मिली है इसमें इंजन की खराबी के सबब बातचीद भी कर रहा है और इसने ये भी बताया कि वो जो है इंजन जो है वो खो चुका है वी है लोस इंजन इसे पाईलेट की ये वोइस भी सुनी गई जब के उसको दोबारा पोजिशन के लिए जो है कंट्रोल ने बोला के वो बिल्कुल रन्वे खाली आप लेंड करें ताहम उसके बाद जो है पौरी मेडे मेडे 8303 की पा पाईले की सेटलाइट वीडियो टोन्फनीज ने हासल कर ली है जिसमें देखा जा सकता है कि पाईलट ने पहले जब रन्वे पर तयारे को उतारने की कोशिश की पाईलट ने दुबारा टेक आउफ किया तो 20 सेकिंड तक तयारे की लोकेशन रन्वे की उपर है पाईलट ने जहास को शाटकट से रन्वे पर ले जाने की कोशिश की और दुबारा लेंडिंग के दौरान तयारा मन्जर से खाइब हो गया